BA BSc BCom part one में सभी छात्रों के लिए बड़ी नोटिस जारी हो गई है। जो भी इस बार एडमिशन लिए हैं वो बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। सभी यूनिवर्सिटी ने पहले सेमेस्टर के लिए नई नोटिस जारी की है। अगर आप 10 अगस्त से कॉलेज से अनुपस्थित रहते हैं तो आपका नामांकन जो है वो यहाँ पर रद्द हो जाएगा और आप पहले सेमेस्टर की परीक्षा में भाग नहीं ले पाएंगे। पहले सेमेस्टर में सिलेबस से आएंगे सेमेस्टर वन के सारे सवाल। तो पूरी जानकारी यहाँ पर दी जा रही है। फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दें ताकि चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर ले ताकि एक भी अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। पूरी डिटेल में हम जानेंगे कि क्या कहा गया है नोटिस में और सभी यूनिवर्सिटी ने पहले सेमेस्टर के लिए क्या नोटिस जारी किया गया। साथ ही साथ जो 10 अगस्त के जो नियम बनाया गया है कॉलेज के लिए कि अगर आप अनुपस्थित रहते हैं तो आपका एडमिशन रद्द हो जाएगा, तो जो छात्र बाहर हैं वो क्या करेंगे, कैसी इस समस्या से आपका निजात मिलेगा, तो पूरी जानकारी यहाँ पे दी जा रही है। और सेमेस्टर वन के लिए जो गाइडलाइन जारी किया गया है कि सेमेस्टर वन से आपके सवाल आएंगे। जैसा कि आपको पता है कि सेमेस्टर वन की परीक्षा 21 नवंबर से होने जा रही है और मिड सेमेस्टर टेस्ट की परीक्षा जो है वो आपका 11 सितंबर से सभी कॉलेज में यहाँ पे ली जाएगी। सेमेस्टर वन में की जो परीक्षा होगी उसके लिए सेंटर दिया जाएगा, जबकि मिड टेस्ट के लिए कोई सेंटर नहीं होगा, होम सेंटर होगा। तो पूरी जानकारी यहाँ पे देखेंगे। फटाफट वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों के। अब यहाँ पे जान लीजिए कि सभी को अपने अपने कॉलेज जाना जो है अनिवार्य हो गया है। अगर आप अभी भी अपने कॉलेज नहीं जाते हैं तो आप सब चीज़ से वंचित हो जाएंगे, आपका एडमिशन भी रद्द हो जाएगा। और यहाँ पे बताया गया है कि क्योंकि पहले सेमेस्टर की परीक्षा जो है वो यहाँ पे होने वाली है, तो इसके लिए यूनिवर्सिटी ने नोटिस जारी किया है कि अब जो छात्र जो है एब्सेंट रहेंगे उनको जो है कोई रियायत यहाँ पे नहीं दी जाएगी। यहाँ पे साफ साफ मेंशन कर दिया गया है कि स्नातक के नए पाठ्यक्रम के साथ ही विद्यार्थियों के लिए 75% उपस्थिति अनिवार्य कर दी गई है। इसकी काउंटिंग जो है सभी सेमेस्टर में की जाएगी, यानी हर सेमेस्टर में आपका काउंट किया जाएगा कि आपका कितना अटेंडेंस है। राजभवन की ओर से विश्वविद्यालय को निर्देश दिया गया है कि 75% से कम उपस्थिति पर विद्यार्थियों को उस सेमेस्टर की परीक्षा में शामिल होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। यानी अभी आपका फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम होने वाला है जिसका परीक्षा फॉर्म ही आपको भरने नहीं दिया जाएगा, तो आप परीक्षा में शामिल कैसे हो सकते हैं, ठीक है। और वही नहीं, आगे ये भी कहा जो छात्र परेशान हैं कि उनके क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, तो सारे सेमेस्टर वन में जो सवाल आएंगे वो सिर्फ और सिर्फ आपके सिलेबस से आएंगे। इसके अलावा कुछ नहीं करना है आपको। सिलेबस के सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे याद कर लेने हैं, क्योंकि सभी पेपर जो है वो आपका 100 अंकों का होगा, जिसमें 20 क्रेडिट सभी में आपको लाना होगा, ठीक है। तो सेमेस्टर वन के सारे सवाल आपको इस चैनल के थ्रू दिए जा रहे हैं। तो सेमेस्टर वन के सारे सिलेबस के साथ जो लेना है तो उसके लिए क्या करना है बिल्कुल ध्यान से देखिए और लीजिए, और उसी से सारे क्वेश्चन यहाँ पे आएंगे। फाइनल हो गया है। क्वेश्चन सिलेबस सारा ले लें हिंदी और इंग्लिश मीडियम में, चाहे आप आर्ट्स से हैं, साइंस से हैं, कॉमर्स में हैं, किसी भी सब्जेक्ट का ऑनर्स पेपर के साथ आप सिलेबस ले रहे हैं तो आपको दो सौ रुपये पेमेंट करके आपको इस नंबर पे गूगल पे या फ़ोनपे के माध्यम से पेमेंट करना और पेमेंट करके उसका स्क्रीनशॉट इसी व्हाट्सएप नंबर पे भेजना है। सेंड करते ही आपको जैसे स्क्रीनशॉट भेजेंगे आपको तुरंत पीडीएफ भेज दिया जाएगा, जिसका आप प्रिंट आउट निकलवा के भी तैयारी कर सकते हैं या मोबाइल में रख के भी तैयारी कर सकते हैं।
सभी छात्र, जो भी छात्र जो है रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं करवाए हैं, वो ऑनलाइन ऐप के थ्रू भी आप अपना रजिस्ट्रेशन जो है सभी यूनिवर्सिटी में करवा सकते हैं। ठीक है, एडमिशन और यूनिवर्सिटी वाले सेक्शन पे जाकर आप अपने अपनी यूनिवर्सिटी का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सभी यूनिवर्सिटी का अपडेट जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस ऐप का बिहार ऐप नाम है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ठीक है, करने के लिए आपको गूगल प्ले में जाना है और बिहार हेल्प सर्च करना है। बिहार हेल्प जैसे ही सर्च करेंगे तो इस तरीके का आएगा और यहाँ पे आपको इंस्टॉल कर लेना है। हालांकि मैंने पहले इंस्टॉल कर रखा है। और इंस्टॉल कर लेने के बाद लगातार अपडेट के लिए यहाँ पे जो है वो आपको फाइव स्टार जो है वो यहाँ पे आपको दे देना है। रेटिंग में जाकर आपको फटाफट तरीके से फाइव स्टार यहाँ पे लगा देना है।
अगर कोई स्टूडेंट जो है वो यहाँ पे बीमार है तो उनको छूट मिलेगा। गंभीर रूप से बीमार या अन्य विशेष परिस्थिति के कारण विद्यार्थी नियमित क्लास करने में असमर्थ होंगे। जैसे कोई शादीशुदा लड़की रहती है, अगर वो प्रेग्नेंट है उस कंडीशन में उसे छूट दिया जाएगा, या कोई गंभीर रूप से बड़ी बीमारी से ग्रसित है तो उसे छूट दिया जाएगा। लेकिन कितना छूट मिलेगा तो केवल पंद्रह परसेंट तक का छूट मिलेगा, यानी साठ परसेंट उपस्थिति उनके लिए भी अनिवार्य है, यानी महीने में पंद्रह दिन उन्हें भी आना ही होगा। केवल पंद्रह दिनों का छूट जो है वो यहाँ पे मिलेगा। इसके लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट दिखाने पर विश्वविद्यालय के सक्षम अधिकारी के स्तर से उन्हें राहत दी जाएगी, यानी कॉलेज में उन्हें एप्लीकेशन देना पड़ेगा तो ही उन्हें छूट मिल सकता है। राजभवन से जारी दिशा निर्देश में कहा गया है कि किसी खास कोर्स या पेपर में 75% से कम उपस्थिति होने पर विद्यार्थियों को परीक्षा में शामिल नहीं होने दिया जाएगा। उसे फिर से उस कोर्स को पेपर रिपीट करने के लिए कहा जाएगा, यानी आप पहले सेमेस्टर में हैं तो पहले सेमेस्टर में ही रह जा जाएंगे और आगे होने वाली परीक्षा में उसे 75% उपस्थिति पूरा करने पर ही सम्मिलित किया जाएगा, नहीं तो सम्मिलित नहीं किया जाएगा। हर सेमेस्टर में होगा एडमिशन और हर सेमेस्टर में होगा रजिस्ट्रेशन। तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया तो रजिस्ट्रेशन भी करवाना अनिवार्य होगा।